हेलो एस्पारेंट्स आज हम बात करेंगे ब्रांचेस ओफ साइंस यानि विज्ञान के शाखाओं की आज की टॉपिक में हम ए अल्फावेट से लेकर के एच अल्फावेट तक की जितनी इंपॉर्टिंट टर्म से उनको गवर करेंगे और सभी एक्जामनेशन में आपको पता है कि इस तरह की कोशन्स पूछे जाते हैं कि जिनेटिक्स किसे कहते हैं या एग्रोनॉमिक्स क्या होता है टॉक्सिकोलोजी क्या है वाइरोलोजी क्या है रेडियोलोजी क्या है माइकोलोजी क्या है इस तरह की जो कोशन्स हैं वो important role play करते हैं और ये miscellaneous का ही पार्ट माना जा सकता है science के अलावा तो आपको ये topic तो अच्छे से याद होता है रटा हुआ होता है लेकिन मैं चाहूंगी कि आप रटे नहीं बलकि इन्हें diagrams के थूँ और concept के थूँ समझे ताकि आपको कभी भी confusing न लगे और सारी चीजे crystal clear हो और आपका exam में answers बिल्कुल सही हो तो इसके लिए आपको एरीना बगेल YouTube channel subscribe कर देना है ताकि आपको important videos के updates मिलती रहें subscribe कीजे और इसे share कीजे ताकि मैं और अच्छे videos बनाने के लिए motivate होती रहूं हम start करते हैं आज को topic branches of science यानि की हम यहाँ पर alphabet E से start करेंगे तो पहला चो term है हमारे पास वो है aeronautics ओकी अब यह aeronautics क्या है तो aeronautics हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं आपको यह धियान रखना है जब तो aeronautics की बात की जाती है तो यह वाई-उयान से संबंधी तिस्त में तक्थियों का अध्यें किया जाता है यानि कि जो aeroplane related terms है उनकी study करना क्या कहलाता है aeronautics कहलाता है Aero words से भी आप इस तरह के terminologies को अपने answers में easily find out कर सकती है मतलब कि यदि आप terms में भी थोड़ा सा ध्यान दे तो आपके answers से उसके branches से मिलते हुए समझ में आ जाएंगे कैसे हम आगे और examples में देखेंगे दूसरा term है आपका agronomy जब agronomy की बात करेंगे तो agronomy में क्या देखते हैं agronomy में agro word है और agro agriculture से related है प्रोडक्शन और क्रिश्य रिलेटेड यानि एग्रिकल्चर रिलेटेड जो भी टेक्निक्स हैं और उनके डिबलमेंट का अध्यन किया जाता है तो agronomy क्या हो गया जो खाद्यान उत्पादल और क्रिश्य संबंधी तक्नीकी और विकास का अध्यन करें यानि कि ग्रेड प्रोडेक्शन और एग्रिकल्चर रिलेटेड इंगलोजी एंड इट्स डिबलमेंट ओके नोन ऐस दा agronomy तो फिर अब आगी पढ़ते हैं अगला आपके सामने जो टर्म है वो है अनाटॉमी जब अनाटॉमी की बात करेंगे तो अनाटॉमी टॉम काफी इंपोर्टिन्ट है एग्जाम में पूछा जाता है अनाटॉमी में आपको पिक्चर से समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पर बहुत सारा क्या है यह पुरी बोडी के आर्गेंस है तो यहाँ पर हम जानते हैं कि एग्रोनामी ब्रांच में जो भी शरीर के बिभिन भाग है उनके इंटर्नल स्ट्रक्चर का अध्यन किया जाता है आंतरिक सेंड़चना जीवो की आंतरिक सेंड़चना का अध्यनी अनाटॉमी कहलाता है यानि कि इस्टरी ओफ दा इंटर्नल आर्गेंस आफ ऑर्गेंसम ऊकी नाँ नेक्स नेक्स इस आर्खियोलोची बहुत ही इंटरेस्टिंग टर्म है इस साल काफी चर्चा का विविशे रहा है आर्खियोलोची तो आर्खियोलोची में हम क्या देखते है जो पुराने कई सो साल पुराने हुँ ऐसे भवन ऐसी चीजें जिनसे हमें इतिहास के बारे में जानना और उस वस्तु की बिविन सनरचनों के निर्माण और विकास की प्रक्रिया के बारे में जानने का अफसर मिले आर्खियोलोची या आर्खियोलोचीकल थिंस जो होती है वो हिंदी में पुरा तात्विक कहा जाता है यानि कि जो भी बहुत पुराने समय से हो हमारी प्रकृत में और उनके द्वारा हम जो human being है उनके physical और cultural development का अध्यन कर सके यानि कि भौतिक और संस्कृतिक विकास के अध्यन इन archaeological शाखाओं के अंतरगत किया जाता है तो archaeological क्या हुआ? Archaeology हुआ जिसमें archaeological things का study किया जाए पुरा तात्विक वस्तुओं का ठीक है? For example, जैसे कि अभी गुलाबो सिताबो एक movie आई थी अमिताब बच्चन और आईश्मान खुराना की तो उसमें अमिताब बच्चन का घर्षू है, वो काफी पुराना होता है और उसके लिए archaeological department के survey team आती है तो इस तरह से आप जानते हैं या फिर history में आप Indus Valley sites से यानि सिंधूर नदी के आसपास की जो इस थान है, वो भी पुरा तत्वी विभाग या पुरा तत्वे काध्यन के अंतरगत हम पढ़ती हैं अगली जब बात करें तो वो टर्म है हमारा कोस्मोलोजी कोस्मोलोजी क्या है? कोस्मोलोजी है ब्रह्मांड का अध्यन करना यानि कि universe related study जो है वो कोस्मोलोजी कहलाती है अब universe में इसका origin कैसे हुआ और इसका structure कैसे है इस सभी बातों के बारे में जाना जाता है और जब कार्डियोलोजी की बात करें तो cardiac related things यानि कि जो हिर्दय संबंधी बाती हैं उनका धिन करना क्या कहलाता है? Now next, next is the cryogenics अब cryogenics में भी cryo word देखे cryo का मतलब होता है freezing बहुत ज़्यादा ठंडा तो cryogenics ये कैसी branch है जिसमें क्या क्याते हैं? बहुत ही low temperature पे हम इसका use कियाते हैं उसे control करते हैं तो बहुत ही low temperature पे किसी चीज को रखना उसका अध्यन करना ये सारी चीजें आती हैं cryogenics के अंतरगत यानि इसका simple cryo का मतलब ही है low temperature होना बहुत निमने ताप में तो low temperature पर ये हम किसी वस्तु का use कर रहे हैं उसे control में रख रहे हैं कोई process देख रहे हैं उसका निर्मार कर रहे हैं तो cryogenics ब्रांच के अंतरगत ये अध्यम कहलाएगा फोर एक्जेंपल येदि आप research में थोड़ा बहुत इंट्रेस्टर रखते हैं ठीक हैं तो वेग्यानिक गद वीदियो में हम इसे बहुत यूज करते हैं हम क्या करते हैं कि जो cell lines है मतब बहुत सिंपल चीज बता रहे हैं बहुत ही सरल शब्दों में जो cell lines हैं यानि कि जो tissues हैं जो cell हैं जब हम cell culture करते हैं तो cell culture में monoclonal bodies या फिर cell culture की चीज़ों को हम बहुत ही low temperature पे यानि कि liquid nitrogen वो होता है और उसका temperature बहुत ही low होता है minus 127 degree Celsius से के अप्रोक्स होता है उस temperature पे हम उस cell lines को उन products को रख दीते हैं ताकि वो लंबी समय तक खराब नहूं ठीक हैं तो cryogenesis कहलाती priority process और उसका पूरे study करना cryogenics कहलाता है नाव नेक्स्ट बहुत लीजी टर्म ecology ecology को हिंदी में कहा जाता है अeur ecology को अबी टर्म दिमाग से निनकले निखले पारिस्थित की यसिती की हिंदी में कहते हैं मैं क्या करते हैं पारिस्थितिकी में आपको इस पष्ठ है कि पारिस्थितिकी में जो जीव जन्तु है उनका बहुत अवरुन के साथ यान कि ऑर्गिनिसम का रुलेश्चन विद अध्यान करना एकोलोजी कहलाता है नाव नेक्स्ट इस इन्टमोलोजी बहुत ही प्यारा टाम है इन्टमोलोजी इन्टमोलोजी की बात करें तो यहां पर जो कीट होते हैं तो जो इन्सेक्ट होते हैं उनका अध्यान करना क्या कहलाता है इन्टमोलोजी कहलाता है आप यहां पर तितली की फोटो है तो यह PCS का तितली क्या है तो वाटरफ्लाइज अ इंसेक्ट ओके यह इंसेक्ट है यह भी कोशनियात रखना है नाव नेक्स्ट इस अग जरेंटोलोजी अब इसका यहां पे मैंने डाइग्राम नहीं दिया है जरेंटोलोजी का मतले भी व्रिद्ध अवस्था यानि की ओल्ड एज जो होती है तो ओल्ड एज की जो इस्टडी होती है उसे कहा जाता है जरेंटोलोजी अब आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीज़े तो ऐसे ही आपको चाहिजे समझ में आएंगी जोकि रटनी ने पढ़ेंगी एक बार देखा और हमें हमेशे कली याद हो गई नौ नेक्स आम है हमारा जनेटिक्स जब 線理द्ध की बात करते हैं तो क्या देखते हैं genetics में जो अध्यन किया जाता है किन चीजों का अनवान्षिक ही का इसे हिंदी कहा जाता है तो genetic वो field है, वो शाखा है, साइंस के वो branch है जो कि generation to generation यानि पीड़ी, दर्व, पीड़ी, DNA या पिर किसी भी अनवान्षिक ही काई के इस्थानांतरण का अध्यन करती है शौट में समझाती हूँ पहले definition देखिए ओके genetic is the branch of the science which deals with the or the trace structure transfer from one generation to next generation यानि कि यह हमारी यह कोशी का है cell है और cell में यह केंद्रक है यानि nucleus तो यहाँ पर यह DNA है DNA में ही present है gene और chromosomes यहाँ पर है तो यह chromosomes gene और जो DNA है यह क्या कहलाता है यह genetic material कहलाता है और किसी में नए बच्चे में जो कोई भी बच्चा जो जन्म लेता है उस बच्चे में half chromosomes जो होते हैं वो father से आते हैं और half chromosomes यानि 23 from male and 23 from female तो total number of chromosomes होगे 46 अभी chromosomes जो है यह headatory units जो है DNA और gene यह क्या कर रही है यह parents की जो characters है जो लक्षन है उनको उस office print में उस नए बच्चे में ट्रांसफर कर रही है तो यही पूरी जो study होती है जन्ने ट्क्स में क्या किया चाता है पीड़ी दर पीड़ी जो आन्वानशिक का इकाई है उनका अध्यन करना ही जन्ने ट्क्स कहलाता है यानों आन्वानशिक कहलाता है तो आन्वानशिक में हम क्या कर रहे हैं प्योड़ी दर प्योड़ी होने वाले अन्वाशिक कारकों यानि DNA, जेन और क्रोमोजोम्स का अध्यन कर रहे हैं, ओके? नाओ, नेक्स्ट इस एम्ब्रेयोलोजी, अब एम्ब्रेयोलोजी क्या है, एम्ब्रेयो का मतलब ही होते है भुरूण, ठीक है? तो एम्ब्रेयोलोजी में क्या किया जाएगा? एम्ब्रेयोलोजी में ढूण की उत्पत्ति, यानि की एम्ब्रेयो ओरेजिन, उके? उसके टाइप्स, यानि की प्रकार, और उसकी संरजना. इसा भी चीजों का अध्यन किया जाता है, वो ब्रांच कहलाती है, एम्ब्रेयोलो तो मोस्त इंपॉर्टं ठरम बहुत इंपॉर्टेंट अब इसका डाइग्राम तो मैसिंग करना मुश्कल था पॉर इसके उप्योंपल बहुत वीजिए है सबसे पहले समझे एपीडियो मेलोजी है क्या जिसमें महामारी का अध्यन किया जाते है और उसके रोग थाम के उपाई बताया जाते है for example, कुरोना recently जो कुरोना है ये क्या है एक तरह के महामारी है ठीक है? तो इसका अध्यन करना इसके रोग थाम के उपाई करना एपीडियमिलोजी है एपीडियमिलोजी next is a histology अब histology क्या होता है एक्जाम में कई बार पूछ गया है तो इसमें tissues का अध्यन किया जाता है उतकों का अध्यन करते हैं उतक क्या है a group of the cell is called tissue कई बारे सस्ती में पोछ गया है कि उतक क्या होता है तो कोश्याओं का समोग उतक कहलाता है फिर से रिक्वेस्ट है ये चैनल आप सब्स्क्राइब करें ताकि आपको ऐसी इंट्रस्टिंग चीज़े मिलती है पढ़ने के लिए now next is a horticulture horticulture क्या है ये एक ब्रांच है ये एक शाख है जिसमें फल फूल और सब्जियों का अध्यन करते है ठीक है फल का अध्यन करेंगे फूल का अध्यन करेंगे और इस तरह से सब्जियों का अध्यन तो ये सारी चैज़े क्या कहलाती है ये कहलाती है horticulture now last is a hydrology hydrology क्या है hydro शब्द है मतलब के related to the water तो water का जो distribution है और अर्थ पे water से relation है और अर्थ पे जितना water है उन सभी चीजों के study करना hydrology कहलाता है तो ये हमारा डाइग्राम के साथ पूरा का पूरा analysis था ओप सो आपको काफी help करेगा और इस तरह यदि मुझे इस वीडियो में अच्छा response मिला तो मैं आगे मां की भी important terms जो है जो की logic है जो studies हैं जो branches हैं उनके videos बनाऊंगी thank you so much